Hello everyone, welcome to Luniyal classes. कैसे हैं आप सब लोग? स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको पता है, हमारा पॉलिटिकल साइंस का चैप्टर सिक्स political parties चल रहा है, जिसमें लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था नेशनल पार्टीज और स्टेट पार्टीज। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं चैलेंजेस टू political parties. आपको इस चैप्टर के एमसीक्यू का लिंक और प्रीवियस टॉपिक्स का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो।
आज के इस topic challenges to political parties में हम यह डिस्कस करने जा रहे हैं कि इंडिया में जो भी political parties हैं वो अक्सर किस तरीके की प्रॉब्लम्स या चैलेंजेस फेस करती हैं। आपकी NCERT की बुक में इन चैलेंजेस को फोर पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। इसमें सबसे फर्स्ट जो चैलेंज है वह है lack of internal democracy. Democracy का मतलब जैसा कि आपको पता ही है कि सबके साथ इक्वल बिहेव करना, सबको इक्वल चांस देना, लेकिन political parties में ऐसा देखने को नहीं मिलता है। आपने अक्सर देखा ही होगा कि पार्टी के कुछ टॉप लीडर्स ही जो हैं वह डिसीजन लेते हैं, और यह किसी एक पर्टिकुलर पार्टी की प्रॉब्लम नहीं है, यह सभी political parties की प्रॉब्लम है। होता यह है कि पावर जो है कुछ टॉप लीडर्स के हाथ में ही रहती है, और जो पार्टी का एक कॉमन सा मेंबर होता है उसको यह पता ही भी नहीं होता है कि पार्टी में क्या डिसीजन चल रहा है, और डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में उसको ना पार्टिसिपेशन मिलता है और ना ही उसको कोई कंसल्ट करता है। और अक्सर यह भी देखा जाता है कि political parties में कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं होती है, कोई रजिस्ट्रेशन नहीं होता है, किसी भी तरीके का इंटरनल इलेक्शन भी नहीं होता है। जी हाँ, political parties में भी इंटरनल इलेक्शन होते हैं। इसमें क्या होता है कि अगर पार्टी के टॉप लीडर्स चूज़ करने हैं या इलेक्शन के टाइम पर टिकट प्रोवाइड करनी है तो अक्सर political parties में इलेक्शन होता है, और जिसको ज़्यादा पसंद करते हैं उस पर्सन को जो है इलेक्शन कंटेस्ट करने का चांस मिलता है। तो ऐसा कोई भी प्रोसेस जो है वह पार्टी में नहीं होता है, और पार्टी ही पार्टी का कोई रजिस्टर मेंटेन किया जाता है जिससे कि यह पता चले कि किस पर्सन ने कब पार्टी ज्वाइन की थी और उस वह कितना सीनियर है, उसने अपनी कितनी सर्विसेज जो हैं अब तक पार्टी को दे दी हैं। तो इस तरीके की प्रॉब्लम जो है वो अक्सर देखने को मिलती है political parties में। सेकंड प्रॉब्लम आती है dynastic succession. बच्चों, इस वर्ड को अच्छे से याद कर लेना, अक्सर बच्चे इस वर्ड को भूल जाते हैं। तो सेकंड चैलेंज जो political party फेस करती है उसका नाम है dynastic succession. अब ये dynastic succession क्या होता है? जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि अक्सर political parties में ये देखा जाता है कि पॉलिटिकल पावर कुछ लीडर्स के हाथ में ही होती है, और यह लीडर अपने जाने से पहले अपनी इस पावर को अपनी फैमिली के अदर मेंबर्स में शिफ्ट कर देते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कि अगर किसी फैमिली के में एक पर्सन जो है वह लीडर है और अगर वो ओल्ड हो जाता है, वह अपनी सर्विसेज प्रोवाइड नहीं कर पाता है, तो जाने से से पहले वह अपने लड़के या लड़की को जो है वह नेता बना जाता है, इलेक्शन में टिकट प्रोवाइड करा देता है और इलेक्शन जितवा भी देता है। और उसके बाद होता यह है कि पावर फादर से शिफ्ट होकर उसके बच्चों में, बच्चों को मिल जाती है। और अक्सर ऐसा देखने को भी आता है कि वह जिसको पावर दी गई है, जिस फैमिली मेंबर को पावर प्रोवाइड की गई है, वह कई बार उस चीज़ के काबिल भी नहीं होता है, ना उसके अंदर वो क्वालिफिकेशन होती है, ना एबिलिटी होती है लीडर बनने की, लेकिन सिर्फ एक चीज़ उसके अंदर होती है कि वह एक मिनिस्टर का बेटा है या एक लीडर का बेटा है, इसी बेस पर जो है उसको टिकट दे दिया जाता है और फिर उसके बाद वह जीत कर जो है उसको मिनिस्टर बना दिया जाता है। तो इस तरह तरह से जब किसी एक फैमिली के मेंबर में ही पावर जो है शिफ्ट होती रहती है, इस प्रोसेस को बोला जाता है dynastic succession. थर्ड प्रॉब्लम या थर्ड चैलेंज जो Political parties में अक्सर देखने को मिलता है वह है use of money and muscle power. बच्चों, किसी भी Political party का जो मेन एम होता है वह होता है इलेक्शन के टाइम पर ज़्यादा से ज़्यादा सीटों को गेन करना। जितनी ज़्यादा सीटों पे वह विनर होगा उतनी ज़्यादा चांसेस होंगे उसको पावर मिलने के लिए। और इस चीज़ को पाने के लिए Political parties ऐसे कैंडिडेट सेलेक्ट करती है जिनके पास ज़्यादातर मनी होती है। और सर इलेक्शन के टाइम पर Political parties को या लीडर्स को जो है बहुत सारी रैलीज निकालनी पड़ती हैं, डेमोन्स्ट्रेशन करने पड़ते हैं, मीटिंग देनी पड़ती है और पब्लिक को मोबिलाइज करना पड़ता है। कई बार चीज़ों में जो है पार्टी को बहुत खर्चा करना पड़ता है और इस खर्चे को पूरा करने के लिए Political parties अक्सर ऐसे कैंडिडेट खड़ा करती हैं जिनके पास मनी होती है और वह इलेक्शन के टाइम पर उस पैसे को खर्च कर सकते हैं। जो पुअर पीपल होता है वो इसीलिए इलेक्शन नहीं जीत पाता है क्योंकि उसके पास इलेक्शन में खर्च करने के लिए पैसा नहीं होता है। और जो रिच पर्सन होता है वह इतना ज़्यादा पैसा पानी की तरह बहाता है कि अक्सर वो वोटर्स को ब्राइब करता है, अपने सपोर्टर्स को जो है उस पर इतना पैसा खर्च करता है, रिलीज निकालता है, डेमोन्स्ट्रेशन करता है, पब्लिक मीटिंग करता है और इन सब में वो ईजिली जो है ये सारी चीज़ों को मैनेज कर लेता है और जिसका इफेक्ट फाइनली जो है वह पड़ता है इलेक्शन के रिजल्ट पर। और अक्सर इस तरीके के पैसे वाले लोग जो हैं वो इलेक्शन जीत जाते हैं। दूसरा जो है muscle power का कैसे यूज़ होता है? Muscle power का यहाँ पर मतलब है क्रिमिनल रिकॉर्ड रखने वाले लोगों को भी Political parties अक्सर जो है इलेक्शन कंटेस्ट करने का चांस देती हैं। ऐसा क्यों करती हैं? क्योंकि Political party का मेन मकसद होता है इलेक्शन में ज़्यादा से ज़्यादा सीट्स गेन करना। और ये जो क्रिमिनल रिकॉर्ड वाले लोग होते हैं ये अक्सर लोगों को थ्रेट करते हैं, उनके मन में फियर क्रिएट कर देते हैं और इस डर की वजह से जो है वोटर इन लोगों को वोट दे देता है और यह क्रिमिनल रिकॉर्ड वाले लोग जीत जाते हैं।
और यहाँ पर सिर्फ एक ही एम पूरा होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा सीट गेन करना, उसके लिए चाहे क्रिमिनल पर्सन ही क्यों ना हो, चाहे वह किसी भी तरह से कैपेबल भी ना हो, लेकिन उसे इलेक्शन कंटेस्ट करने का चांस अक्सर मिल जाता है। फोर्थ प्रॉब्लम जो है वह आपकी NCERT की बुक में दी हुई है, वह है lack of meaningful choices. Students, जैसा कि आपने अक्सर यह देखा होगा कि इलेक्शन के टाइम पर सभी political parties अपना मैनिफेस्टोज निकालती हैं, हमारे साथ बहुत सारे प्रॉमिस करती हैं कि आप हमें अगर वोट देंगे तो हम आपके लिए ऐसा करेंगे और वैसा करेंगे। और अगर आप कभी ये देखिएगा कि उन मैनिफेस्टोज को आप रीड करके देखिएगा, सिर्फ वर्ड्स डिफरेंट होते हैं लेकिन बाकी सारी चीज़ें एक होती हैं। अक्सर यह देखा देखने में आता है सभी political party के जो फंडामेंटल्स हैं वह सेम होते हैं, सेम आइडियोलॉजी होती है और वह सेम ही बातें करते हैं। तो अक्सर जो है हमारे जैसे वोटर कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई किसे वोट दें, क्योंकि सभी एक जैसे हैं। तो इस तरह से यह देखने में आता है कि पब्लिक के पास कोई अच्छी मीनिंगफुल चॉइस नहीं होती है और अक्सर पब्लिक कभी दो पार्टियों में से कभी एक को चूज़ कर लेती है और कभी दूसरे को। रीज़न क्या होता है? इसका रीज़न ये होता है कि हमारे जैसे वोटर के पास कोई मीनिंगफुल चॉइस नहीं होती है। तो स्टूडेंट्स, ये था आज का आपका टॉपिक। मुझे उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आया होगा और यह बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको कभी मत छोड़िएगा, यह एग्जाम में अक्सर आता रहता है। तो बने रहिएगा मेरे साथ मेरे नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम डिस्कस करेंगे reforms in political parties. Thank you, thank you so much.